Hello everyone, my name is AISHWARYA MISHRA. Welcome back to my YouTube channel radiation technology. तो जो आज का हमारा वीडियो, जैसे कि हमने हमारे प्रीवियस वीडियो में डिस्कस किया था QA फॉर रेडियो डायग्नोसिस, ठीक है। तो अब हमारा जो आज का वीडियो है वो है QA फॉर RADIOTHERAPY. तो जैसा कि आपको पता है, जैसे कि रेडियो डायग्नोसिस में मशीन्स होती है, फ्लोरोस्कोपी, मैमोग्राफी, सीटी स्कैन, उसी हिसाब से RADIOTHERAPY में भी काफ़ी मशीन्स होती है। telecobalt हो गया, linac हो गया, BRACHYTHERAPY हो गया, ठीक है। तो इस टाइप की मशीन्स होती हैं। सबसे पहले हम देखेंगे QA फॉर telecobalt, ठीक है। QA फॉर telecobalt में बहुत सारी आ, कुछ चीज़ें होंगी, लेकिन हमको जो ब्रीफली डिस्कस करना है वो बहुत सा, मैं ब्रीफली आपको अलग डिस्कस कराऊंगी। डेली में जैसे कि आपको QA अगर करना है तो डोर इंटरलॉक, जैसे कि डोर चेक करना है कि वो जो ट्रीटमेंट रूम है वो डॉक्टर उसका डोर अच्छे से बंद है या नहीं है। तो कि अगर डोर इंटरलॉक अगर ये बंद नहीं होगा तो तब तक मशीन ऑन नहीं होती है। इसके अलावा रेडिएशन रूम मॉनिटर चेक, आपको पता है क्योंकि ट्रीटमेंट रूम और कंसोल रूम इसमें अलग होता है थेरेपी के अंदर, तो आपको देखना है कि जहाँ पे ट्रीटमेंट रूम है, रेडिएशन रूम है, वहाँ पे मॉनिटर होता है, वहाँ का जो मॉनिटर होता है जिसमें आपको ऑडियो विजुअल्स वगैरह दिखते हैं, उसको चेक करना है कि वो प्रॉपरली वर्क कर रहा है या नहीं कर रहा। लेज़र चेक करना है क्योंकि लेज़र बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट होता है RADIOTHERAPY में, तो जो लेज़र लेज़र ढंग से है या नहीं है, लेज़र की पोजीशन सही है या नहीं है, उनको चेक करना है। ये डेली बेसिस पे होगा। इसके अलावा वीकली आपको सोर्स की पोजीशन, जो सोर्स जो रेडियो एक्टिव सोर्स है जैसे कि Co-60 है, उसकी पोजीशन सही है या नहीं है, वो उसको वीकली चेक करना होगा। इसके अलावा आउटपुट का मंथ मंथली में देखना होगा आउटपुट कंसिस्टेंसी। आउटपुट कंसिस्टेंसी मतलब डोज पर मिनट जो आपको मिल रही है उस वो कंसिस्टेंट है या नहीं है, मतलब ऐसा तो नहीं है वो ज़्यादा कम मिल रही है, कंसिस्टेंसी है या नहीं है। कॉन्ग्रेंस टेस्ट, कॉन्ग्रेंस टेस्ट का मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है कि जितनी रेडिएशन, जितना फील्ड लाइट आ रही है उतनी रेडिएशन मिल रही है या नहीं मिल रही है, ठीक है। ये मैं आपको वापस ब्रीफली भी बताऊंगी। मैकेनिकल आइसो सेंटर चेक, तो मंथली ये भी करना होगा। मैकेनिकल आइसो सेंटर चेक का मतलब क्या होता है? आइसो सेंटर क्या होता है? मैकेनिकल आइसो सेंटर क्या होता है? जहाँ पे collimator, collimator gantry and couch का जो रोटेशन की एक्सिस जहाँ इंटरसेक्ट करती है, कॉलीमेटर, गैंट्री और काउच के रोटेशन की एक्सिस जहाँ इंटरसेक्ट करती है, जहाँ मिलती है, जहाँ कटती है, उसे ही मैकेनिकल आइसोसेंटर कहा जाता है। तो उसे चेक करना होता है कि वो एक ही जगह है या नहीं है, या फिर उसमें कोई वेरिएशन तो नहीं आ रहा है। इसके अलावा वेज ट्रे इंटरलॉक चेक, जो कि अपन वेजेस लगाते हैं, वेज फिल्टर्स जो अपन इंसर्ट करते हैं मशीन के हेड में, उनकी वो जो इंटरलॉक है उसको चेक करना है। तो ये हमारे क्यू होते हैं बेसिक। बहुत सारे क्यूएज और भी देखने को मिलते हैं, बट जो मेनली बेसिक अगर आपको एग्जाम में है इनको लिखना ही लिखना है, तो ये बेसिक होता है, ये आपको लिखने ही लिखने हैं एग्जाम के अंदर, ठीक है। सो नेक्स्ट आता है, मतलब इसमें अपन डिटेल में जाएंगे तो फर्स्ट आता है मैकेनिकल आइसोसेंटर चेक। जैसे कि आपको पता है ये डेली वगैरह के तो आप लोग लिख लेंगे, डोर इंटरलॉक वगैरह इनमें इतना कुछ है नहीं। मैकेनिकल आइसोसेंटर चेक जो आता है मैं मंथली आपको बताऊंगी, जो मंथली वाले हैं वो बताऊंगी। उसमें आता है पहला कॉलीमेटर रोटेशन से। कॉलीमेटर रोटेशन से कैसे करोगे आप?
कि आपने कोई भी एक ग्राफ पेपर लिया है काउच के ऊपर, ठीक है, काउच के ऊपर आपने एक ग्राफ पेपर लिया है, इसके ऊपर आपने एक फ्रंट पॉइंटर, जो पॉइंटर जो होता है उसको आ, मैच कर दिया एक पॉइंट पे। मान लीजिए ग्राफ का कोई पॉइंट है, इसके ऊपर ऊपर आपने इसको मार्क कर दिया है, ठीक है, इस इस फ्रंट पॉइंटर को रख दिया और मार्क कर दिया है, ठीक है। फिर इसी तरीके से आप फ्रंट पॉइंटर को जैसे जैसे कॉलीमेटर को रोटेट करेंगे, थोड़ा थोड़ा कॉलीमेटर को रोटेट करोगे, उस हिसाब से फ्रंट पॉइंटर को भी अलग अलग हटाओगे और उस जगह को मार्क करते जाओगे, ठीक है। जैसे जैसे कॉलीमेटर घूम कॉलीमेटर का रोटेशन है वैसे ही वैसे आपने इस फ्रंट पॉइंटर को भी हटा हटा के मार्क कर दिया है, ठीक है। इसको फिर इसके बाद में जब आप इसको देखोगे कि पूरा एक जब सर्कल बन जाएगा, तब आपको देखना है कि अगर इस सर्कल का डायमीटर जो है टू एम एम डायमीटर के अंदर आ रहा है, टू एम एम डायमीटर हो रहा है, ठीक है, तब तो इसके अंदर को जो कॉलीमेटर रोटेशन है उसके अंदर कोई खराबी नहीं है। बट अगर टू एम एम डायमीटर से ज़्यादा आ रहा है तो आपको पता चलना चाहिए कि कॉलीमेटर रोटेशन यानी कॉलीमेटर का जो रोटेशन की एक्सिस है वो मैकेनिकल सेंटर से मैच नहीं हो रही है, तो आपको उसको इवेल्युएट करना होगा, चेक करना होगा, ठीक है। तो ये इस तरीके से आप कॉलीमेटर रोटेशन में करना है कि कोई भी ग्राफ पेपर को काउच पे रखा, फ्रंट पॉइंटर को की टिप को रखा और उसको मार्क कर दिया, और कॉलीमेटर को जब इंटर जैसे एक एक डिग्री दस दस डिग्री पे जब आप कॉलीमेटर रोटेट किया, उसी हिसाब से अपने फ्रंट पॉइंटर हटा हटा करके जहाँ जहाँ पे उसकी इमेज आ रही है वहाँ वहाँ पे उसको मार्क कर लिया इस तरीके से, ठीक है। और इस तरीके से एक सर्किल बनेगा, सर्किल की जो टॉलरेंस है, जो डायमीटर है वो टू एम एम डायमीटर होना चाहिए, इससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए, नहीं तो उसके अंदर कुछ ना कुछ डिफेक्ट है। तो ये तो है कॉलीमेटर रोटेशन से। नेक्स्ट अगर अपन देखें तो वो आता है गैंट्री रोटेशन। कॉलीमेटर रोटेशन से पता हो गया, अब गैंट्री रोटेशन से करेंगे क्या, इसमें क्या होगा कि एक हॉरिजॉन्टल रोड को आपने रखा है और एक पॉइंटर को आपने इस तरीके से फिक्स किया है, ठीक है। ये हॉरिजॉन्टल रोड है और ये पॉइंटर है, इनकी जो निप वाली जो निप वाला जो एंड होगा उसको पास में रखना है और इसके बाद में आपने गैंट्री को रोटेट करना स्टार्ट कर दिया। 360 डिग्री तक उसको रोटेट करेंगे और इसी टाइप से इनको भी, ये भी रोटेट होगी। तो इन दोनों के बीच का जो डिस्प्लेसमेंट होगा, ये हॉरिजॉन्टल रोड तो फिक्स है और इसको आपने ये पॉइंटर अलग अलग होगा, तो इन दोनों के बीच में जो डिस्टेंस होगी उसको आपको मेजर करना है, ठीक है। ये जो डिस्टेंस होती है इन पॉइंट एंड्स के बीच में, इनको मेजर करना है और फिर इससे एक सर्कल बनेगा, वो भी टू एम एम डायमीटर का होना चाहिए। तो इस तरीके से अपन गैंट्री रोटेशन को अपन मेजर कर लेंगे कि बस इसमें कुछ नहीं है, इसमें हॉरिजॉन्टल रोड है, फ्रंट पॉइंटर है, इन दोनों का टिप वाला जो एंड होगा वो पास में होगा और इस तरीके से अगर गैंट्री को रोटेट करते रहेंगे और डिस्प्लेसमेंट देखते रहेंगे बिटवीन द टू टिप्स, ठीक है, इन दोनों टिप्स के बीच में कितना कितना डिस्प्लेसमेंट हो रहा है और इसी उसी को अपन नोट करना है, उसी को मेजर करना है और वो टू एम एम से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। तो इसे अपन गैंट्री रोटेशन से मैकेनिकल आइसोसेंटर चेक करना कहेंगे। नेक्स्ट जो होता है, और जो नेक्स्ट जो होगा काउच रोटेशन से होगा। काउच काउच रोटेशन में आपको कुछ नहीं करना है, जो भी ग्राफ पेपर है उसके ऊपर आपने पॉइंटर फिक्स कर देना है, ठीक है। और जब भी आप काउच का मूवमेंट करोगे, जहाँ पॉइंट फिक्स है, आपको ये देखना है कि वो काउच का जो मूवमेंट हो रहा है उससे जो मार्क होगा वो इधर उधर ना हो, मतलब जहाँ पे आपने फिक्स किया फ्रंट पॉइंटर वो वहाँ की वहीं रहे, उसकी कहीं पे भी अलग इमेज ना बने। तो इससे पता चलेगा कि काउच रोटेशन से फ़र्क पड़ रहा है या नहीं पड़ रहा है। तो इसका मतलब होगा कि काउच रोटेशन से अगर वो फ्रंट पॉइंटर के बार बार में इमेज इधर ही आ रही है तो इसका मतलब काउच रोटेशन से फ़र्क नहीं पड़ रहा, काउच रोटेशन अपनी जगह सही है। तो इस तरीके से अपन कॉलीमेटर, काउच और गैंट्री को रोटेट कर करके देखते हैं कि उसके अंदर हम आइसोसेंटर के कोइंसिडेंस में कोई फ़र्क पड़ रहा है या नहीं पड़ रहा है, ठीक है। तो ये तो होता है मैकेनिकल आइसोसेंटर चेक। नेक्स्ट होता है कॉन्ग्रुएंस टेस्ट। कॉन्ग्रुएंस टेस्ट या फिर लाइट गामा टेस्ट इसको कहा जाता है। इसमें देखना पड़ता है कि जो to check the field light is coincide with the radiation field, कि जो फील्ड लाइट हमें दिख रही है, विजिबल है, वो रेडिएशन फील्ड से कोइंसाइड हो रही है नहीं हो रही है, मतलब उतने में ही रेडिएशन आ रही है या नहीं आ रही है। इसमें क्या होता है कि आपने फिल्म को फिक्स कर दिया ऑन द टेबल टॉप, जो भी टेबल टॉप है यानी जो भी काउच है उसके ऊपर आपने एक फिल्म को फिक्स कर दिया एट द आइसोसेंटर। आइसोसेंटर का मतलब क्या हुआ कि कॉलीमेटर, गैंट्री, काउच तीनों जीरो डिग्री पे कर दिए एक बार के लिए अपने। और एसएसडी अपन क्या रखते हैं, एटी सेंटीमीटर रखते हैं कोबाल्ट मशीन में। इसके अलावा जो फील्ड लाइट है, अब इसमें जो अपने अपन ने ऑन किया फील्ड लाइट को, फील्ड लाइट की जो एजेस है, मतलब इस टाइप की जो फील्ड लाइट होगी, ठीक है, इनको अपन ने मार्क कर दिया, पिन प्रिक कर दिया, यहाँ से पिन प्रिक कर दिया, किसकी पिन प्रिक कर दिया किसी पेपर के ऊपर, फिल्म ली ना, फिल्म ली की उसके ऊपर पिन प्रिक कर दिया कि हाँ यहाँ पे फील्ड लाइट है। इसके अलावा इसके ऊपर अपन ने रख दिया है, बिल्डअप कर दिया है on the top of the film. Buildup का मतलब क्या होता है, आपने फैंटम्स को रख दिए हैं, फैंटम रख दिया है पॉइंट फाइव सेंटीमीटर के, और इसके ऊपर बाद में आपने इसको एक्सपोज कर दिया फिल्म को। अब इस प्रोसेस को रिपीटेड अपन बार बार में फील्ड साइज को बढ़ा कम कम ज़्यादा करके अपन रिपीट करेंगे, कभी फाइव बाई फाइव यानी ten by ten, twenty by twenty, इस तरीके से आपने फील्ड साइज को चेंज करते करते आपने वापस बार बार में इस फिल्म को एक्सपोज किया है और साथ में गैंट्री एंगल्स भी दिए हैं, zero degree, ninety degree, one eighty two, seventy, इस तरीके से अपने गैंट्री एंगल भी दिए हैं। तो फिर अपन जब लास्ट में फील्ड साइज आएगी, जब लास्ट में अपने पूरा अपना ये हो जाएगा, तो अपन देखेंगे कि जो फील्ड साइज, फील्ड लाइट है और जो रेडिएशन बीम है उसको एनालाइज करेंगे प्रोसेस्ड फिल्म के ऊपर कि ये दोनों मैच खा रही है या नहीं खा रही है, ठीक है। तो क्या किया, एक बार मैं वापस रिपीट करती हूँ। आपने टेबल टॉप के ऊपर फिल्म को फिक्स किया है, इसके बाद में रेडिएशन फील्ड से उसको प्रिक कर दिया है कि हाँ यहाँ यहाँ पे रेडिएशन फील्ड अपने को सॉरी फील्ड लाइट को अपन फील्ड लाइट को अपन ने प्रिक कर दिया, फील्ड लाइट जहाँ पे हमें आ रही है, ठीक है, फील्ड लाइट जो कि विजिबल है, आपने इसको प्रिक कर दिया, उसके ऊपर आपने बिल्डअप रखा है, बिल्डअप का मतलब फैंटम रखा है पॉइंट फाइव सेंटीमीटर का, उसके बाद में अपने फिल्म को एक्सपोज किया है और फिर बाद में डिफरेंट डिफरेंट फील्ड साइज में, जैसे कभी पाँच बाय पाँच पे, फिर ten by ten, twenty by twenty, इस तरीके से फील्ड साइज पे अपना डिफरेंट डिफरेंट फील्ड साइज पे उसको एक्सपोज किया है, साथ में गैंट्री एंगल्स दिए हैं। बाद में जो फिल्म आएगी उसको अपन को फिर चेक करना है कि फील्ड लाइट और रेडिएशन बीम का कोइंसिडेंस बैठ रहा है या नहीं बैठ रहा है, इसका एनालिसिस हुआ, ठीक है। इसके अलावा इस तरीके से हमें पता चल जाता है कि आ, फील्ड साइज में और रेडिएशन फील्ड में कितना अंतर है, और इसका जो अंतर होना चाहिए ना वो एजेस के बीच में दो एम एम से ज़्यादा का नहीं होना चाहिए। इसकी टॉलरेंस भी टू एम एम होती है, तो इससे ज़्यादा का एजेस ऐसा नहीं होना चाहिए कि मान लीजिए ये फील्ड लाइट है तो रेडिएशन बीम इतने में आएगी, दो एम एम का डिफरेंस होगा चलेगा, या फिर इतने में आएगी दो एम एम का डिफरेंस होगा चलेगा, बट इससे ज़्यादा का नहीं चलेगा, ठीक है। तो ये सब चीज़ें हमें देखनी होती है, इसे कहते हैं कॉन्ग्रुएंस टेस्ट।
नेक्स्ट जो होता है आउटपुट कैलिब्रेशन की आउटपुट मतलब डोज पर मिनट जो हमें कितना मिल रहा है उतना ही अमाउंट मिल रहा है, जितना मतलब कितना मिल रहा है, कितना अमाउंट मिल रहा है डोज पर मिनट। उसको मेजर करने के लिए हम क्या करते हैं, इसके अंदर भी क्या होगा कि सबसे पहले तो काउच कैलीमीटर कॉलीमीटर और गैंट्री को तीनों को जीरो डिग्री पे कर देते हैं। इसके ऊपर काउच के ऊपर फाइव फैंटम्स को रखेंगे, सारे एक एक सेंटीमीटर के होंगे, फाइव फैंटम्स को रखा है। उसके बाद में एक चैम्बर होल्डर, चैम्बर होल्डर जो होता है वो फैंटम के जैसे दिखता है, लेकिन इसके अंदर आप आयनाइजेशन चैम्बर को प्लेस कर सकते हो इस साइड से, तो आपने यहाँ पे आयनाइजेशन चैम्बर को प्लेस कर देंगे, ठीक है। इसके अलावा सबसे पहले यहाँ पे जो आयनाइजेशन चैम्बर प्लेस करते हैं वो फॉर्मर टाइप आयनाइजेशन चैम्बर होता है, आपको ये भी ध्यान में रखना है कि इसने आपने पहले पांच फैंटम रखे, उसके ऊपर चैम्बर होल्डर रखा और उसके बाद में वापस से दस फैंटम रख दिए। वापस से दस फैंटम क्यों? क्योंकि आपको ये डेप्थ क्यों चाहिए होती है टेन सेंटीमीटर की, ताकि इलेक्ट्रॉनिक इलेक्ट्रॉन कंटामिनेशन ना हो, इलेक्ट्रॉन्स का कंटामिनेशन नहीं होता टेन सेंटीमीटर तक। तो आपने इसको टेन सेंटीमीटर की डेप्थ बनाने के लिए वापस से उसके ऊपर टेन फैंटम्स रख दिए एक एक सेंटीमीटर के, ठीक है। अब चैम्बर होल्डर पे आपने फिक्स करी अस्सी सेंटीमीटर की एसएसडी, चैम्बर होल्डर है, ठीक है, ये पहले से दस सेंटीमीटर की डेप्थ पे है, तो जो ऊपर वाला, जो सबसे ऊपर वाला फैंटम होगा वहाँ पे आपने देख लिया कि सत्तर सेंटीमीटर आ रहा है या नहीं आ रहा है, तो टोटल जो डेप्थ हो जाएगी एसएसडी हो जाएगी चैम्बर होल्डर के लिए वो एट्टी सेंटीमीटर हो जाएगी। तो आपने उसको एसएसडी को फिक्स कर लिया एट्टी सेंटीमीटर के लिए। फिर उसके बाद में अपन ने उसका मेजरमेंट लिया, अपन ने उसको एक्सपोज किया, ठीक है, बार बार में उसको आपने एक्सपोज किया, तो जो आयन, फिर उस आयन चैम्बर जो है, ये जो आयनाइजेशन चैम्बर लग रहा है ये इलेक्ट्रोमीटर से बाहर इलेक्ट्रोमीटर से कनेक्टेड होता है और इस इलेक्ट्रोमीटर में अपन वोल्टेज भी सिलेक्ट कर सकते हैं। तो फिर अब ये पूरा सेटअप हो जाता है, फिर अब अपन उसको एक्सपोज करेंगे, इसकी तीन रीडिंग लेते हैं, ठीक है, तीन रीडिंग लेंगे और फिर उसका एवरेज निकालते हैं, ठीक है। मतलब अपने सब पूरा प्रोसीजर क्या होता है, सबसे पहले आपने काउच कॉलीमीटर गैंट्री को जीरो डिग्री पर किया, पांच फैंटम्स रखे हैं एक एक सेंटीमीटर के, उसके ऊपर चैम्बर होल्डर रखा है जिसके अंदर अपन चैम्बर फिक्स करेंगे, जिसके अंदर अपन को मेजरमेंट करना है आयनाइजेशन का जो भी डोज हमें मिल रही है। फिर उसके ऊपर टेन फैंटम्स वापस रख दिए एक एक सेंटीमीटर के, देन अपन एट्टी सेंटीमीटर एसएसडी फिक्स करेंगे चैम्बर होल्डर के लिए। उसके बाद में इस आयन चैम्बर को अपन ने कनेक्ट कर दिया इलेक्ट्रोमीटर से, देन अपन एक्सपोज करेंगे, तीन रीडिंग लेंगे इसकी, तीन रीडिंग जो होगी नैनो किलो नैनो कुलाम में आएगी, क्यों? क्योंकि आयनाइजेशन चैम्बर क्या करेगा, आयंस को कलेक्ट करके बताता है। तो ये तीन रीडिंग लेंगे, इन तीन रीडिंग का फिर अपन एवरेज ले लेंगे। ये एवरेज भी क्या होता है, इसमें भी कई डिफेक्ट्स आ सकते हैं। तो इसकी जो प्रॉपर जो रीडिंग होती है, करेक्टेड जो होती है, एम क्यू लास्ट वाली जो होगी, पहले तो एम टी यानी जो average I into K polarization effect into K T P standard temperature pressure effect into K ion ion combination effect. तो इस टाइप से अपने को उसको uh, पूरे को चेक करना होता है। यहाँ तक अपने को ये पूरे फार्मूला से उसको निकालना होता है। जो लास्ट आती है वो अपनी एक्सपेक्टेड वैल्यू के बराबर आ रही है या नहीं आ रही है, उस चीज़ को अपने को देखना होता है। तो ये के पॉल, के टी पी और के आयन जो होते हैं ये एक तरीके से क्या होते हैं, ये पॉलराइजेशन के polarization correction factor, temperature pressure correction factor और आयन कॉम्बिनेशन करेक्शन फैक्टर होते हैं, ठीक है। तो ये करेक्शन फैक्टर्स अपने को हर चीज़ के लिए अलग अलग दिए हुए होते हैं, है ना। तो इस तरीके से अपन जो होगा आउटपुट कंसिस्टेंसी, आउटपुट कैलिब्रेशन देख लेते हैं कोबाल्ट सिक्सटी के लिए, ठीक है। और इसके नोट्स आपको मैं टेलीग्राम कर दूंगी, जैसे कि मैंने आपको प्रीवियस वीडियोज़ में कहा था, ठीक है। तो ये आउटपुट कैलिब्रेशन हो जाता है, अपने स्टेप से आउटपुट कैलिब्रेशन करते हैं। तो लास्ट जो इसके अंदर होता है, लास्ट होता है स्वाइप टेस्ट। स्वाइप टेस्ट में क्या देखना होता है कि अपने को जो कॉलीमीटर है वो कंटामिनेटेड है या नहीं है रेडिएशन रेडियो एक्टिव मटेरियल से। तो इसमें यही करना होता है कि कॉलीमीटर को वाइप करेंगे वेट गॉज से, उसके बाद में उसको कंटामिनेशन मॉनिटर के द्वारा टेस्ट करेंगे कि उसके अंदर रेडियो एक्टिव मटेरियल से उसमें कंटामिनेशन हुआ है या नहीं हुआ है। तो ये जो सारे होते हैं ये QA हो जाते हैं हमारे कंप्लीट telecobalt के लिए, ठीक है। और ये जो बेसिक QA हैं वो तो आप लोग चेक कर ही लेंगे, ठीक है। यहाँ तक अपना जो होता है QA for telecobalt complete होता है। अब जो हमारा नेक्स्ट है वो है QA फॉर linac. तो जो नेक्स्ट होता है QA फॉर linac, इसके अंदर भी कुछ मैंने यहाँ पे लिखे हैं कि जैसे कि डोर इंटरलॉक, ये अपने को डोर चेक ना करना होता है तो डेली बेसिस पे होता है। वेज ट्रे इंटरलॉक, जो वेज अपन लगा रहे हैं उसका इंटरलॉक, इलेक्ट्रॉन एप्लीकेटर का इंटरलॉक, ये सब चीज़ें के इंटरलॉक चेक करने होते हैं। रेडिएशन रूम मॉनिटर चेक करना होता है कि ऑडियो विजुअल अच्छे से हो रहा है या नहीं हो रहा है। एमएलसी जो हम इसमें यूज़ करते हैं linac के अंदर, ठीक है, मल्टी लीफ कॉलीमीटर, उसको चेक करना होता है कि उसकी लीव्स जो हैं कोऑर्डिनेटेड हो रही है या नहीं हो रही है, ठीक है। इसके अलावा मैकेनिकल आइसोसेंटर चेक, जैसा कि हमने कोबाल्ट के अंदर किया था वैसा ही उसमें भी होगा कि कोइंसिडेंस हो रहा है या नहीं हो रहा है, ये तीनों एक साथ इंटरसेक्ट हो रहे हैं या नहीं हो रहे हैं। Radiation isocentre check, radiation isocentre check या फिर इसको स्पॉक टेस्ट बोला जाता है। इसमें क्या होता है, इसमें ये देखना होता है कि जो रेडि रेडिएशन बीम की सेंट्रल एक्सिस है वो मैकेनिकल आइसोसेंटर के साथ में कोइंसिडेंस हो रही है या नहीं हो रही है, फिर वो कहीं पे कट तो नहीं रही है, ठीक है। इसके अलावा photon beam energies stability check, आपको पता है linac के अंदर बहुत सारी फोटोन बीम की एनर्जीज देखने को मिलती है, तो उनकी स्टेबिलिटी को चेक करने के लिए टेस्ट होता है। कॉन्ग्रेंस टेस्ट, वही लाइट गामा टेस्ट जिसको अपन कहते हैं कि रेडिएशन लाइट फील्ड लाइट और रेडिएशन फील्ड का कोइंसिडेंस हो रहा है या नहीं हो रहा है। इसके अलावा electron and photon output consistency check, जो कि इनका आउटपुट है रहा है इलेक्ट्रॉन और फोटोन्स का, उनकी कंसिस्टेंसी का चेक होता है। तो ये बेसिक है, इसके अलावा भी बहुत सारे क्यूएस छोटे बड़े होते हैं, बट ये बेसिक है जो कि आपको एग्जाम के अंदर लिख के आने हैं। तो फर्स्ट होता है मैकेनिकल आइसोसेंटर, जैसा कि मैंने आपको telecobalt में बताया था, उसमें भी इसमें भी सेम वैसा ही होगा, उसी हर कॉलीमीटर गैंट्री और काउच रोटेशन के द्वारा होगा। तो आप ये उसमें से देख लीजिएगा, सेम एज जैसा कि मैंने उसमें बताया था वैसा ही होगा, सेम एज कोबाल्ट सिक्सटी, ठीक है। नेक्स्ट आता है रेडिएशन आइसोसेंटर या फिर स्पोक टेस्ट। इसमें क्या करना होता है, to check the uncertainty produced in the position of central axis of radiation beam and also with the respect to mechanical isocentre, कि रेडिएशन बीम की सेंट्रल एक्सिस में पोजीशन में उनमें कोई अंतर आ रहा है क्या। तो इसके अंदर क्या करना होगा कि अपने को करना होगा कि जो गैंट्री गैंट्री को अपने वर्टिकल प्लेस कर दिया है और एक फिल्म को place in the film on the table table top at isocentre, के आपने एक उसके ऊपर फिल्म को रख दिया है काउच के ऊपर, काउच के ऊपर आपने एक फिल्म रखी है आइसो सेंटर पर, जहाँ पे गैंट्री काउच और कॉलीमीटर बिल्कुल इंसेक्ट होंगे। और इसमें एसएसडी कितनी होती है, एसएसडी linac के अंदर अपन रखते हैं हंड्रेड सेंटीमीटर, ठीक है। अपन उसकी फिल्म के ऊपर अपन ने लगा दिया है डेढ़ सेंटीमीटर का बिल्ड बिल्डअप कर दिया है, ठीक है। इसके अलावा अपर जोज।
कॉलिमेशन का जो अपर जो है यानी एक्स एक्सिस है उसको अपन ने वाइड ओपन कर दिया और जो लोअर जो है वाई एक्स वाई एक्सिस है उसको क्लोज कर दिया है, तो एक नैरो स्लिट बन जाएगी दो से तीन सेंटीमीटर की। मतलब मान लीजिए ये फिल्म है, ठीक है, आपने कॉलीमेटर का अपर जो तो क्या कर दिया, पूरा वाइड ओपन कर दिया है, एक्स एक्सिस तो आपने पूरा वाइड ओपन कर दिया है और वाई एक्सिस को बिल्कुल थोड़ा क्लोज कर दिया है, तो इसमें दो से तीन सेंटीमीटर की ये दो से तीन एम एम की जो होगी एक स्लिट बन जाएगी आइसो सेंटर पर। अब इसी तरीके से आपने कॉलीमेटर को रोटेट करते गए हैं और उसके बाद में इसको एक्सपोज करते गए हैं, लगभग छः से सात एक्सपोजर आपने दिए हैं, तो इस तरीके से पूरी की पूरी ये एक वो बन जाता है। इस तरीके से इसमें ये जो स्लिट है वो इस तरीके से दिखेगी कि पूरी स्पोक टेस्ट, स्पोक का मतलब क्या होगा, वो धारा धारा सी पूरा एक पहिया सा बन जाएगा इस तरीके से। तो ये जो सर्कल बनेगा इसका जो डायमीटर है वही टू एम एम के टू एम एम तक होना चाहिए। तो इस तरीके से ये पूरा एक सर्कल बन जाएगा और इस सर्कल का डायमीटर टू एम एम के अंदर आना चाहिए, तो इस तो सही है, नहीं तो उसमें डिफेक्ट है। तो ये होता है स्पोक टेस्ट। आपने क्या किया, कॉलीमेटर का एक्स एक्सिस को ओपन किया, वाई वाई एक्सिस को बंद कर दिया है, इस तरीके से एक स्लिट बनेगी, उसी स्लिट के अकॉर्डिंग अपन ने उसको बार बार में कॉलीमेटर को छः से सात एक्सपोजर पर रोटेट करते हुए छः से सात एक्सपोजर दिए हैं और एक व्हील बना लिया है। तो इसका डायमीटर टू एम एम के अंडर होना चाहिए, ठीक है। तो अपने को ये कॉलीमेटर रोटेशन का पता चल गया है कि वो सही से वर्क कर रहा है या नहीं कर रहा है। इसके अलावा गैंट्री रोटेशन में क्या किया आपने, फिल्म को वर्टिकल प्लेस किया है, टेबल टॉप के ऊपर आपने फिल्म को लॉन्गिट्यूडली प्लेस कर दिया है और अब इसको एक्सपोज किया है डिफरेंट गैंट्री एंगल्स पर। अगर आपने डिफरेंट गैंट्री एंगल्स पर किया है तो जो जॉ स्लिट है वो फिल्म के परपेंडिकुलर आएगी, ठीक है। तो जो जो स्लिट बन रही थी वो इसकी फिल्म के परपेंडिकुलर आकर के स्पोक टेस्ट कर देगी, यानी उसमें भी पहिए बनेंगी, बट इसके अंदर जैसे कि आपने कोई भी पर्टिकुलर, अगर आपने इसको इस तरीके से रखा है फिल्म को यहाँ पे, तो ये इस तरीके से बनेंगे यहाँ पे यूं यूं अलग अलग गैंट्री एंगल से, यहाँ पे भी एक सर्कल बन जाएगा एजेस के ऊपर, तो उसमें भी उसका भी जो डायमीटर होता है वो दो से तीन एम एम का होना चाहिए। तो वही है कि इसने क्या किया, गैंट्री एंगल में क्या किया, इसको आपने परपेंडिकुलर कर दिया है, फिल्म को इस तरीके से प्लेस किया है और गैंट्री को उसके चारों तरफ रोटेट कर दिया है, स्लिट आपने दो से तीन एम एम की वही ओपन कर रखी है, तो वही इसमें भी सर्कल बनना चाहिए। इसी तरीके से काउच रोटेशन में क्या होगा, काउच रोटेशन में भी वही करना है कि कॉलीमेटर रोटेशन को आपने फिक्स कर, काउच रोटेशन को फिक्स कर दिया, कॉलीमेटर और गैंट्री को फिक्स कर दिया, सिर्फ काउच रोटेट होगा। इसमें क्या करना है, कॉलीमेटर और गैंट्री फिक्स हुई है, काउच रोटेट होगा, इसमें वही डिफरेंट जो स्लिट्स पर आपने इसको एक्सपोज कर दिया है, मतलब एक स्लिट बनाई है जो एक्स और वाई एक्सिस की, उसके बाद में काउच को काउच का मूवमेंट करते गए इधर उधर, काउच को पूरा आपने उसको 360 डिग्री पे घुमा दिया है, तो उसके अंदर भी ये जो सारी लाइंस होगी इस तरीके से स्पोक, इसी तरीके से स्पोक यानी एक पहिया बना लेगी, तो इसमें भी जो डिस्टेंस होनी चाहिए, डायमीटर होना चाहिए टू एम एम के अंदर अंदर होना चाहिए, ठीक है। तो इसी तरीके से अपन ने काउच, गैंट्री और कॉलीमेटर रोटेशन से देख लिया कि रेडिएशन आइसोसेंटर सही बैठ रहा है या नहीं बैठ रहा है, ठीक है। इसके नोट्स मैं आपको अभी भी कह रही हूँ कि TELEGRAM CHANNEL पे मैं आपको डाल दूंगी। आपको ये चीज़ ध्यान में रखनी, रेडिएशन आइसोसेंटर कैसे करना है कि फिल्म को प्लेस करना है टेबल सेंटर पे, इसके बाद में एक्स, एक्स जो एक्सिस का जो कॉलीमेटर है उसको ऑन करना है, वाई एक्सिस को कम कर देना है। जो एक स्लिट बन जाएगी यानी एक दरार से बन जाएगी जिसमें से लाइट आएगी दो से तीन एम एम की। कॉलीमेटर में क्या करना है, गैंट्री और काउच को फिक्स करना है, कॉलीमेटर को रोटेट करते हुए एक डायमीटर बना लेना है, ठीक है। और गैंट्री रोटेशन में क्या करना है, काउच और कॉलीमेटर को फिक्स कर लेना है सिर्फ प्ले, और इसमें फिल्म को प्लेस करना है वर्टिकल और सिर्फ गैंट्री में एंगल देने हैं। काउच रोटेशन में क्या करना है, कॉलीमेटर और गैंट्री को फिक्स करना है, सिर्फ काउच को आ, रोटेट करवाना है और ये देखना है कि ये सर्कल बन रहा है या नहीं बन रहा है, ठीक है। तो इस तरीके से अपन जो है तीनों रोटेशन से देख सकते हैं, रेडिएशन आइसोसेंटर को चेक कर सकते हैं। नेक्स्ट होता है कॉन्ग्रुएंस टेस्ट, वही लाइट गामा टेस्ट की जो फील्ड लाइट है वो कोइंसाइड हो रही है रेडिएशन फील्ड से या नहीं हो रही है, ये आपको सेम एज कोबाल्ट सिक्सटी की तरह ही करना है, उसी तरीके से आपको देखना है। बस इसमें अंतर क्या होगा कि इसमें एसएसडी जो होती है वो हंड्रेड सेंटीमीटर रखनी है, ये आपको हर जगह याद रखना है कि linac में एसएसडी हंड्रेड सेंटीमीटर रखेंगे। इसके बाद में आता है quality index test. Quality index जो होती है ये चेक करने होती है फोटोन बीम एनर्जी स्टेबल है या नहीं है। इसमें क्या होगा कि आपने एक आयनाइजेशन फील्ड, आयनाइजेशन चैम्बर को रख दिया है टेन सेंटीमीटर पर और एक को रख दिया ट्वेंटी सेंटीमीटर पर, फिर आपने इसकी, इसका रेशियो चेक किया, अगर इसका रेशियो जो है वो सही आ रहा है तो इसका मतलब इसकी जो फोटोन बीम एनर्जी है उसकी क्वालिटी सही है, यानी क्यू आई, इसे कहते हैं quality index, Q I is equal to J twenty upon J ten, ठीक है। तो इस तरीके से आपको फोटोन बीम एनर्जी स्टेबल है या नहीं है, अंदर डेप्थ तक इसकी जो फोटोन बीम की एनर्जी है वो स्टेबल है या नहीं है, वो अपन इस क्वालिटी इंडेक्स से चेक करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट जो होता है वो होता है M L C Q A. M L C मतलब क्या होता है, मल्टी लीफ कॉलीमीटर, जो कि linac में अलग टाइप का कॉलीमीटर मिलता है, मल्टी लीफ कॉलीमीटर, अलग अलग लीव्स होती है। उसमें क्या करना पड़ता है कि इसमें देखना है कि to assure the delivery of treatment beam using M L Cs accurate, मतलब जो एम एल सीज के साथ में जो ट्रीटमेंट हो रहा है वो एक्यूरेट हो रहा है या नहीं हो रहा है। तो आपको पता है इस एम एल सी में ये क्या क्या चेक करना होता है कि इसकी स्पीड, एम एल सी की स्पीड क्या है, कितनी एम एल सी कितनी स्पीड से लीव्स आसपास जा रही है, दूर जा रही है, इनकी लीव्स की शेप, साइज, सब चीज़ों को अपने को और इनका इंटरसेक्शन, ये सब चीज़ें चेक करनी होती है। अगर स्टेटिक है, अब एम एल सी भी जो होती है वो दो टाइप की होती है, एक तो होती है स्टैटिक और एक होती है डायनेमिक। स्टैटिक में तो आपको ये देखना है कि एक कोई भी एंगल, कोई भी आपने फील्ड बना लिया, कोई भी रेक्टेंगुलर बना लिया और उसको एक्सपोज करके देखा है कि वो उतनी ही रेडिएशन दे रहा है जितनी अपने को एमएलसी के थ्रू उसमें शेप बना लिया आपने, और आपको ये देखना पड़ता है कि इस शेप में उतनी ही रेडिएशन मिल रही है कि जितनी अपने को चाहिए, ठीक है। डायनेमिक में क्या होगा, आपने इस तरीके से लीव्स को अरेंज कर दिया है, इस तरीके से आप उसको सॉफ्टवेयर को अरेंज कर देंगे कि दो दो एम एम की स्लिट्स बन जाएगी और उसके बाद में डायनामिक होते हुए आप उसको चेक कर लोगे अलग अलग डायरेक्शन में, जैसे कि यहाँ पे पहले ये लीव्स है, पहले यहाँ पे इसने दो एम एम की स्लिट बना दी, फिर इधर इधर थोड़ा आ गए, इस साइड में स्लिट बना दी, मतलब मूवमेंट के साथ आपने देख लिया कि ये जो स्लिट्स बन रही है वो दो एम एम से ज़्यादा की नहीं बननी चाहिए। तो डायनामिक में इस तरीके से अपन एम एल सी का QA करते हैं। तो इसमें यही देख ध्यान में रखना है कि जो एम एल सी से जो फील्ड बन रहा है उसके अंदर उतनी ही रेडिएशन बीम निकल रही है जितनी अपने को एक्सपेक्टेड है या नहीं। तो ये होता है QA for linac. QA for linac में हमें बस इतने ही ध्यान में रखने हैं, ये सब चीज़ें आप देख लेना और अगर आपको इनमें कोई भी डाउट हो तो comment section में कमेंट करके पूछ लेना। नेक्स्ट जो होगा वो होगा QA for HDR brachytherapy. अब जो QA फॉर ब्रैकी होता है उसके अंदर अपने को कौन कौन सी ध्यान में रखनी है, पोजीशन एक्यूरेसी की जो रेडियो एक्टिव सोर्स उसकी पोजीशन सही जगह है या नहीं है, लीकेज या कंटामिनेशन, कहीं लीकेज तो नहीं हो रहा उससे, सोर्स स्ट्रेंथ वेरिफिकेशन की जो सोर्स अपने अपन ने इंसर्ट कर रहे हैं उसकी स्ट्रेंथ क्या है उसका वेरिफिकेशन करना है, मतलब जिस स्ट्रेंथ का लिया है उसी वही स्ट्रेंथ दे रहा है या नहीं दे रहा है। डोर इंटरलॉक्स जो कि आपको पता है सबके अंदर देख चेक करना होता है। टाइम एरर कि कहीं कहीं टाइम एरर तो नहीं आ रहा है सोर्स को ऑन ऑफ पोजीशन में करने में, ठीक है। तो फर्स्ट जो होता है वो होता है पोजीशन एक्यूरेसी के लिए देखते हैं auto radiograph to verify the positioning accuracy and uniformity of sources plan, जैसे कि अपने प्लान किया वैसा का वैसा आ रहा है या नहीं आ रहा है। तो इसको थोड़ा समझने की कोशिश कीजिएगा कि इसके अंदर ग्राफ शीट होती है एक, और एक अपने होती है एक्सरे फिल्म, इसी के ऊपर अपने एक्सरे फिल्म रख दी। तो अपन ने दो पैरेलल लाइंस को ड्रॉ कर दिया, ये पैरेलल लाइंस को ड्रॉ कर दिया है एट the distance between, ये जो डिस्टेंस इनके बीच में होती है वो टेन सेंटीमीटर होती है, ठीक है। इस तरीके से आपने पैरेलल लाइन को प्ले कर प्लेन कर दिया, वो ड्रॉ कर दिया। इसके अलावा एक हॉरिजॉन्टल लाइन जो कि रेफरेंस लाइन देती है वो बाइसेक्ट करेगी किसको, पैरेलल लाइन के एक एंड पर। इस तरीके से ये जो वाली ये वाली जो लाइन है, ये वाली जो लाइन है ये होती है रेफरेंस लाइन, ठीक है। इस रेफर अब इसके बाद में आपने एक कैथेटर लिया है, कैथेटर जिसमें एक एक्सरे मार्कर आपने जोड़ दिया है। ये कैथेटर है, इसके अंदर आपने कोई भी एक एक्सरे मार्कर भी रखा है जिससे कि आपको पता चल जाएगा। इस एक्सरे इस कैथेटर को आपने इस तरीके से रखा है कि ये कोइंसिडेंस करेगा रेफरेंस लाइन पे, यहाँ पे इसकी रेफरेंस लाइन के एंड पे इसने कोइंसिडेंस किया, मतलब यहाँ पे टकराएगा। इसके अलावा दूसरा कैथेटर लिया उसने, उसको आपने रेफरेंस लाइन लाइन से पाँच एम एम अबव रख दिया इस तरीके से, इस पोजीशन पे, ठीक है। अब आपने इसमें आ, क्या बोलते हैं रेडियो एक्टिव सोर्स को ऑन कर दिया। तो अब इसके अंदर देखेंगे कि standard dwell position of source की, स्टैंडर्ड ड्वेल पोजीशन मतलब कि जो पूरी जो कैथेटर है उसके अंदर सोर्स की डिस्टेंस कितनी कितनी है। तो इस तरीके से आपने ट्रीटमेंट किया, एग्जीक्यूट कर दिया और रेडियोग्राफ ले लिया इस फिल्म के ऊपर। अब इन इस इस तरीके से जो अपन ने लिया है रेफरेंस लाइन पे, अब इस तरीके से अपने को देख लेंगे कि जो सोर्स अपन ने डाला है उसकी जो ड्वेल पोजीशन डाली है, ड्वेल पोजीशन का मतलब क्या होता है कि जो कैथेटर है उसके अंदर जो सोर्स होंगे छोटे छोटे, उनकी कुछ डिस्टेंस, उनकी पोजीशन फिक्स होती है कि इनके बीच में पाँच सेंटीमीटर का गैप है, एक सेंटीमीटर, दो सेंटीमीटर। तो ये अपने को पता चल जाएगा इस रेडियोग्राफ से कि इसकी जो एक्यूरेसी है जो अपन ने लगाई है वो उतने में ही आ रही है या नहीं आ रही है। तो इसमें आपको सिर्फ ये ध्यान में रखना है, एक एक्सरे फिल्म ली है ग्राफ शीट के ऊपर, इसके ऊपर दो पैरेलल लाइन को आपने प्लेस कर दिया है, पैरेलल लाइन खींच दी है ग्राफ के, एक रेफरेंस लाइन लगा दी है, एक कैथेटर को रेफरेंस लाइन के बिल्कुल जोड़ करके आपने लगा दिया और एक कैथेटर को रेफरेंस लाइन से पाँच सेंटीमीटर अबव लगा दिया है। फिर आपने इसको एक्सपोज कर लिया, उसके बाद ड्वेल पोजीशन को मेजर कर लिया है इस डोमी पे और उसको वेरीफाइड कर लिया है कि उतनी ही डिस्टेंस पे आ रही है नहीं आ रही। जैसे पाँच सेंटीमीटर है ना, पाँच एम एम अबव है ना, तो ये पाँच एम एम अबव पर ही इनकी पोजीशंस है या नहीं है, ठीक है। तो ये होता है ऑटो रेडियोग्राफ। इस तरीके से अपन पोजिशनिंग एक्यूरेसी को चेक कर सकते हैं BRACHYTHERAPY के लिए, ठीक है। और जो नेक्स्ट आता है वो आता है इसमें आप कैलिब्रेशन ऑफ सोर्स, सोर्स का कैलिब्रेशन कैसे करेंगे। ये क्या होता है कि जो HDR सोर्स होता है इरिडियम 192 की स्ट्रेंथ को चेक करने के लिए और उसकी स्पेसिफाइड वैल्यू से उसको कंपेयर करने के लिए करते हैं। इसके अंदर क्या करते हैं कि आ, जो आयनाइजेशन चैम्बर होता है वो कौन सा यूज़ करते हैं, well type. Well type ionization chamber mainly किसके लिए होता है, BRACHYTHERAPY के लिए होता है। तो आपने इसको यूज़ करोगे सोर्स कैलिब्रेशन के लिए। इसमें क्या करना है, अपने को सोर्स को ड्रिवन करना है, ट्यूब, ट्यूब इंसर्ट, उस जो रेफरेंस पोजीशन है उसके अंदर आपको ट्यूब के अंदर सोर्स को ड्रिवन करना है, प्लस आपको उसको उसके साथ वेल टाइप आयनाइजेशन चैम्बर को जोड़ देना है। तो वेल टाइप आयनाइजेशन चैम्बर में जो जो भी करंट आएगी या जो भी उसके अंदर चार्ज एक्यूमुलेट होगा उसको अपने को मेज़र कर लेना है, ठीक है। तो और उसकी रीडिंग ले लेनी है। तो उसकी रीडिंग लेने के बाद में अपन उसको कैलिब्रेशन फैक्टर से और उसके अलावा जो अलग इन्वायरमेंटल फैक्टर आते हैं जैसे के टी पी वगैरह से लेकर के उसको वेरीफाई कर लेंगे कि वो एक्यूरेट आ रही है नहीं आ रही। मतलब क्या करना है, कुछ नहीं है कि एक well type ionization chamber use करना है, जो सोर्स है उसको कैथेटर के अंदर जो ट्यूब इंसर्ट, ट्यूब इंसर्ट करते हैं वहाँ पर उसको लगा दिया, उसी को जोड़ दिया अपने आयनाइजेशन चैम्बर से। तो अपने को ये पता लग जाएगा कि जो आ, उसके अंदर सोर्स जा रहा है तो कितनी करंट बना रहा है, कितनी चार्ज एक्यूमुलेट कर रहा है, ठीक है। तो वेल टाइप आयनाइजेशन चैम्बर ने उन चार्ज को ले लिया, रेडिएशन को ले लिया है और उसको उसकी रीडिंग दे दी है। उसकी जो रीडिंग होगी उसमें भी अपने को करेक्शन क्या करने पड़ते हैं कि जो लास्ट सोर्स स्ट्रेंथ आती है वो आती है रीडिंग एम मतलब meter reading into N I मतलब कैलिब्रेशन फैक्टर, ठीक है, इंटू के टी पी। के टी पी क्या होता है, इन्वायरमेंटल फैक्टर। तो इस तरीके से अपने को जो लास्ट स्ट्रेंथ होती है वो मिलती है, लास्ट सोर्स स्ट्रेंथ इसके अंदर आपको मिल जाएगी। मैं इसके भी नोट्स आपको टेलीग्राम पर सेंड कर दूंगी। तो यहाँ हमारे कंप्लीट होते हैं QA test for HDR radiography. बाकी के जो टेस्ट हैं, जो लीकेज कंटामिनेशन, लीकेज कंटामिनेशन के लिए भी एक स्वाइप टेस्ट होता है कि जो कैथेटर आपने यूज़ किया उस कैथेटर को कंटामिनेशन मॉनिटर से चेक करवाना होता है कि वो कंटामिनेटेड है या नहीं है। तो इतने ये सब चीज़ें जो होती है ये कंप्लीट होती हैं। आपको इतने ये दो चीज़ें तो आपको डिटेल में लिख के आनी है, बाकी आप इन सब चीज़ों को एक एक लाइन में लिख के आ सकते हैं, लीकेज कंटामिनेशन, डोर इंटरलॉक्स वगैरह को, ठीक है। तो यहाँ पे अपना QA for HDR खत्म होता है। ये मैंने आपको ब्रीफली मतलब थोड़ा थोड़ा समझाया है because it is exam time, तो मेरे को बस ये QA एक बार आपको ऊपर ऊपर से बताना था। तो इतना होता है अपना QA for radiotherapy complete. QA for radio diagnosis मैं अपलोड कर चुकी हूँ, आप वहाँ जाके चेक कर सकते हैं। इसके जो नोट्स हैं QA के मैं आपको TELEGRAM CHANNEL पर पीडीएफ में डाल दूंगी, आप वहां से चेक कर सकते हैं। TELEGRAM CHANNEL की जो लिंक है वो मेरी डिस्क्रिप्शन में लिख दूंगी। अगर आपको इससे QA से रिलेटेड कोई भी डाउट है, कोई भी कमेंट है, कोई, कोई भी क्वेश्चन है, क्वेरी है, तो आप मुझसे इंस्टाग्राम पे डायरेक्ट डीएम करके भी पूछ सकते हैं या फिर comment section में कमेंट करके पूछ सकते हैं। Thanks for watching.